नमस्कार दोस्तों, Amit Thinks यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम इनपुट को रीड करवा सकते हैं Console से सी शार्प में। तो हम देखेंगे, ये देखिए प्रोग्राम रन होने के बाद ये आउटपुट आएगा। मैं यूज़र हूँ, यूज़र कोई भी नंबर एंटर करेगा। मैंने 25 नंबर एंटर किया, मैंने एंटर प्रेस किया, यहाँ लिखा आ गया value entered by user is is 25, यानी कि 25। तो हमने Console से इनपुट लिया, हमने Console से इनपुट को रीड किया। अब देखते हैं हमने प्रोग्राम कैसे किया। ये ये था हमारा प्रोग्राम, पूरा समझते हैं इसको। ये नेम स्पेस है, सबसे पहले name space collection of classes होता है, उसके ऊपर हमारा यूजिंग डायरेक्टिव है। नेम स्पेस के अंदर हमारे पास सिर्फ एक ही क्लास है अभी, क्लास प्रोग्राम। क्लास के अंदर बड़े सारे मेथड्स होते हैं, कलेक्शन ऑफ मेथड होता है। राइट नाउ सिर्फ मेन मेथड है हमारे पास। मेन मेथड ही वो मेथड होता है जिससे हर एक सी शार्प प्रोग्राम शुरुआत करता है, स्टार्ट करता है। अब नीचे गए, देखिए ये आ गया हमारे पास। हमने हमने सबसे पहले एक वेरिएबल लिया, क्यों? क्योंकि हम console dot read line method use करेंगे ताकि इस मेथड के थ्रू हम इनपुट को एक्सेप्ट करते हैं यूजर से और उसको एक वेरिएबल में डाल देते हैं। तो यही वो वेरिएबल है। मानिए हमने 25 यूजर ने एंटर किया, 25 एंटर करते ही वो 25 यहाँ पे आ जाएगा रीड लाइन, क्योंकि हमने console dot read line use किया। ये वो इनपुट इसने एक्सेप्ट कर लिया। अब यहाँ पे 25 आ गया, लेकिन ये 25 हमारा है स्ट्रिंग की फॉर्म में, स्ट्रिंग रिप्रेजेंटेशन ऑफ नंबर, मतलब है तो नंबर लेकिन वो स्ट्रिंग की फॉर्म में, क्योंकि ये ऐसा है। अब हम ऐसे तो प्रिंट नहीं कर सकते क्योंकि हमें नंबर प्रिंट करना है, तो हम क्या यूज़ करेंगे, कन्वर्जन। हम यहाँ पे convert dot to int thirty two method use करेंगे। जब आप कर्सर रखेंगे इसमें लिखा हुआ है it convert the specified string representation of a number to an equivalent बत्तीस bit signed integer. String equivalent of a number यही है वो 25 जो हमने डाला है अभी, स्ट्रिंग इक्विवेलेंट है ये। अब 25 यहाँ पे आ गया, आप convert dot to int thirty two इसको कन्वर्ट कर देगा और ए के अंदर हमारा आउटपुट आ जाएगा, मतलब 25 यहाँ पे हमने वो प्रिंट कर दिया। बस यही किया और कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं करी। अब इसमें ये हमने लाइन लिख दी ताकि यूजर से हम एंटर करा सकें। अब रीड लाइन भी पढ़ लेते हैं। Reads the next line of characters from the standard input stream, वही है ये, मतलब कि रीड लाइन मेथड क्या करता है हमारा, इनपुट एक्सेप्ट करता है यूजर से और उसको वेरिएबल में स्टोर करना आसान कर देता है। ये हमने किया, हमने उसी 25 को इसमें स्टोर किया और ए की वैल्यू प्रिंट कर दी। रीड की हमने इसलिए यूज़ किया है ताकि जब आप आउटपुट शो करेंगे वो बहुत ही जल्दी गायब हो जाएगा, वैनिश हो जाएगा। उसको पॉज करने के लिए जब तक यूज़र कोई की प्रेस ना करे हमने रीड की यूज़ किया है। हम जब इसको रन करेंगे तो आसानी से समझेंगे। रन करते हैं, स्टार्ट पे क्लिक कीजिए। देखिए सबसे पहले आ गया एंटर अ नंबर। ये देखिए यही था वो एंटर अ नंबर जो हमने कहा था। अब मैं यहाँ पे 25 डालता हूँ। अब मैं एंटर प्रेस करूँगा तो क्या करेगा, एंटर प्रेस होते ही ये 25 को यहाँ लेके आएगा। 25 इस फॉर्म में होगा स्ट्रिंग में। To int thirty two method method use करके ये 25 को स्ट्रिंग वाले 25 को इंटीजर में कर देगा, तो ए में हमारा आउटपुट आ जाएगा 25 और यहाँ पे वो प्रिंट कर देगा value entered by user is equal to 25। Enter press करता हूँ, ये देखिए value entered by user is equal to 25 आ गया। अब अब ये आउटपुट बंद नहीं हो रहा क्योंकि हमने यहाँ पे रीड की यूज़ किया है। ये वेट कर रहा है हम कोई भी की प्रेस करें, मैं कोई भी की प्रेस करूँगा।
मानिए मैंने एंटर प्रेस किया और ये वैनिश हो जाएगा आउट। तो ये हमारा कंप्लीट प्रोग्राम हो गया। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में देखा कैसे हम आसानी से इनपुट रीड कर सकते हैं Console से और उसको वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं और डिस्प्ले कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल Amit Thinks को ज़रूर Subscribe कीजिए।